ऑलराइट सो यार आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा postman क्या होता है, postman हम लोग क्यों यूज़ करते हैं एज ए डेवलपर, postman हमको कौन कौन सी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है, ये सब कुछ आज हम लोग एक इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले रिक्वेस्ट तो यही है आपसे कि आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है। जो भी आपकी क्वेरी है रिगार्डिंग postman वो सब कुछ क्लियर हो जाएंगी। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी रहती है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बता देना, प्रॉपरली उसका डाउट जो भी है वो सोल्व करवाया जाएगा, ठीक है। अब बिना टाइम वेस्ट किए बात करते हैं postman क्या होता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यार अभी तक आप लोगों ने Node J S, Express J S, MongoDB, Mongo जी पे मैंने वीडियो अपलोड कर दिए हैं इन पे, तो अभी तक आप लोगों ने इन चीज़ों को चेकआउट नहीं करा है तो कर लेना, इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग चाहते हो कि यार मुझे मर्न स्टैक डेवलपर बनना है या फिर आप लोग इस फील्ड में जाना चाहते हो जिसमें चीज़ें आने चाहिए आपको, तो आपको आनी ही चाहिए, इसलिए मैंने वो टॉपिक डाल दी है। मैंने अभी तक कोई प्रोजेक्ट नहीं बनाया है, लेकिन जल्दी ही एक प्रोजेक्ट भी हम लोग इस पर देखने वाले हैं। तो पहले एटलीस्ट आपको थोड़ा बेसिक नॉलेज होना चाहिए, इसलिए आप लोग उन सीरीज़ को फॉलो कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं कि postman क्या होता है, postman क्यों यूज़ करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो हमारा यही है कि postman क्या होता है। इसके लिए हम लोग करेंगे क्या, गूगल करेंगे और डेफिनेशन के मुताबिक चलेंगे कि postman गूगल क्या बोलता है, postman की डेफिनेशन क्या है। तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा सिंपल what is postman. मैं यहाँ पे टाइप what, okay, मैं यहाँ पे लिखूंगा what is postman, ये देखो। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो गूगल ने कुछ इस तरीके से एक डेफिनेशन मेरे सामने रखी है कि Postman is an A P I platform developers to design, build, test, iterate their A P Is. बस इतना ही है। मतलब ए पी आई क्या होती है, ए पी आई मैंने अभी तक आपको बताया नहीं है ए पी आई क्या होती है, लेकिन हाँ ए पी आई मैंने आपको यूज़ करके ज़रूर दिखाया है। मैंने आपको एक वेदर एप्लीकेशन बना के दिखाई थी, मैंने आपको एक टाइपिंग एप्लीकेशन बना के दिखाई थी, और भी काफ़ी एप्लीकेशन बना के दिखाई थी जिसमें मैंने ए पी आई का यूज़ करवाया था। और तब तो आपको पता नहीं चला होगा, लेकिन एक सेपरेट वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि ए पी आई क्या होती है। अभी के लिए बात समझ लो इतना कि ए पी आई ऐसा है, ए पी आई जो दो डिवाइस है ना, मतलब एक ये डिवाइस है, एक ये डिवाइस है, इन दोनों के बीच में जो कम्युनिकेट करवाने का तरीका होता है, जो एक ब्रिज बोल सकते हो, उसको हम लोग बोलते हैं ए पी आई। ए पी आई एक सॉफ्टवेयर ही होता है जो क्या करता है, दो डिवाइस के बीच को कनेक्ट, मतलब उनके कम्युनिकेशन को हैंडल करता है, उसको कनेक्ट करवाने का काम करता है, वो होता है A P I. A P I means application programming interface, ठीक है। ए पी आई का मतलब होता है एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस, जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है कि दो डिवाइस को कम्युनिकेट करवाने का तरीका। बहुत ही बढ़िया।
तो postman क्या करता है, postman जो भी ए पी आई होती है उसको टेस्ट करने के लिए, उसको डिज़ाइन करने के लिए एक सॉफ्टवेयर है जिसका हम लोग यूज़ करते हैं। तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं। पहले इसको आपको डाउनलोड करना पड़ेगा और फिर इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा अपने सिस्टम के अंदर, ठीक है। तो वो किस तरीके से कर सकते हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो मैं ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है, जो लिंक दिखाई दे रहा है, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, देखो postman डॉट कॉम, ठीक है। तो इस पर मैं जाऊँगा, क्लिक करूँगा। ऑलराइट, तो आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो postman की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो कुछ इस तरीके से दिखाई देती है और इस तरीके से आपके सामने ये जो होम पेज है वो दिखाई देता है। तो अब यार इन चीज़ों को आप लोग, मुझे पता आप लोग पढ़ ही लोगे, ठीक है। अगर नहीं देखोगे तो भी आपका काम चल जाएगा अगर आप लोग बिगिनर हो तो। तो कहने का सिंपल सा मतलब ये है कि आपको सबसे पहले तो यहाँ पे अकाउंट बनाना है। अब आप लोग अकाउंट बना भी सकते हो, नहीं भी बना सकते हो। अगर आप लोग अकाउंट बनाते हो तो आपको होगा क्या, एक फ़ायदा होगा कि आपको कुछ फीचर्स इसके जो आप लोग यूज़ करना चाहते हो एडवांस फीचर मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आप लोग अकाउंट नहीं बना के इसको यूज़ करना चाहोगे तो आप लोग उसको यूज़ तो कर सकते हो, लेकिन कुछ लिमिटेशंस होंगी, कुछ फीचर्स होंगे जो आपको लिमिट के अंदर ही रह के यूज़ करने हैं। लेकिन आप लोग अकाउंट बनाते हो ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। बना लेना अकाउंट, बना लेना, मैं अभी के लिए नहीं बना रहा हूँ। तो अब देखो यहाँ पे आप लोग देखो जहाँ पे मेरा माउस है, डाउनलोड the desktop app. अगर आप लोग विंडोज़ यूज़र हो तो आप लोग विंडोज़ इस पर क्लिक करो, अगर आप लोग मैक यूज़र हो तो आप लोग इस पर क्लिक करो, अगर आप लोग उबंटू उबंटू के अंदर हो तो आप लोग इस पर क्लिक करो। ऑलराइट, तो अब देखो सिंपल सी बात है कि जो निन्यानवे परसेंट लोग हैं वो विंडोज़ के अंदर ही होते हैं, तो आप, मुझे पता है आप लोग इस पर क्लिक करोगे, लेकिन इन्होंने फ्यूचर प्रोवाइड करा रखा है कि आपका जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो यहाँ से चूज़ कर सकते हो। और मैं थोड़ा नीचे आऊँगा, एक ऑप्शन तो ये है, अगर आप लोग इस पर क्लिक करते हो तो ये डाउनलोड के पेज पे लेके जाएगा हमको और वहाँ से हम लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं postman को। अगर आप लोग नीचे फुटर में जाओगे, ये देखो मैंने फुटर ओपन करा और यहाँ पे आप लोग प्रोडक्ट वाले सेक्शन में जाओगे तो इस प्रोडक्ट वाले सेक्शन के अंदर आपको एक लिंक दिखाई देगा डाउनलोड the app. इस पे भी क्लिक करके आप लोग क्या कर सकते हो, इसको कर सकते हो डाउनलोड, ठीक है। कोई बड़ी बात नहीं, कहीं से भी कर लो। चलो मैं आपको ऊपर यहाँ से करके दिखा देता हूँ। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यार आप लोग यहाँ पे देख सकते हो डाउनलोड postman करके यहाँ पे आ रहा है, एक पेज मेरे सामने ओपन हो चुका है। अगर आप लोग विंडोज यूजर हो तो आप लोग सिक्सटी फोर बिट जो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके अकॉर्डिंग क्लिक करो। तो देखो ये मुझे दिखाई दे रहा है, इस पर मैं सिंपल क्लिक करूँगा, डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। और इसको इंस्टॉल करने का सिंपल तरीका वही है जो आप लोग अपने पीसी के अंदर कोई गेम इंस्टॉल करते हो, कोई सिंपल सा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हो, जैसे नेक्स्ट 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 करके, सेम वही है, कोई रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है, मुझे पता है आप लोग कर ही लोगे, ठीक है। तो एक सिंपल सा प्रोसेस था यार, इसको डाउनलोड बहुत ईजी तरीके से हम लोग कर सकते हैं अपने कंप्यूटर के अंदर। अब बात करते हैं इसका जो स्टार्टिंग के अंदर डैशबोर्ड दिखाई देता है वो किस तरीके से दिखाई देता है। तो मैं करूँगा क्या, यहाँ पे चलूँगा, ये देखो, ये इसका डैशबोर्ड है, स्टार्टिंग का डैशबोर्ड कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। यहाँ पे कुछ आपको और चीज़ें दिखाई देंगी। आ, मैं अभी के लिए उन चीज़ों को मैंने यहाँ पे डिलीट कर दिया है, आप लोग भी डिलीट कर सकते हो। अब सबसे पहले तो आपको ये बताना चाहूँगा कि आपको डरना नहीं है कि ये क्या है, बिल्कुल डरना नहीं है कि ये क्या है, इस पर किस तरीके से काम करा जाएगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा। देखो घबराने की कोई ज़रूरी नहीं है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ यहाँ पे बताऊँगा, ठीक है। ओके, तो मैंने स्टार्टिंग के अंदर आपको सबसे पहले पहले बात बोली थी कि अगर आपने अकाउंट नहीं बनाया है तो बना सकते हो, अगर आप लोग नहीं बनाना चाहते हो तो कोई बड़ी बात नहीं है, जो कि हम लोग यहाँ पे अकाउंट नहीं बनाएंगे, क्यों टाइम वेस्ट करना। जो हमारा मेन काम हम लोग हम बिना अकाउंट बनाए हुए भी इसमें कर सकते हैं, ठीक है। तो वही है। अब देखो यहाँ पे चीज़ें क्या है, ऊपर आप लोग कोई भी वेबसाइट का जो नेविगेशन होता है वो देख सकते हो, वैसा सेम टू सेम है। Home, work space, explore, search कर सकते हो, ये सारी चीज़ें हैं इसमें। तो अगर मैं इस पर थ्री डॉट्स पे क्लिक करूँ तो इसमें आपको फाइल के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। न्यू न्यू टैब, ये सारी चीज़ें आपको इसमें मिलेंगी। एडिट पे जाके आप लोग अंडू, रीडू, कट, कॉपी, ये सारी चीज़ें कर सकते हो। और व्यू पे जाके आप लोग टोगल फुल स्क्रीन, जूम, ये सारी चीज़ें, जूम आउट, जूम इन, ये सारी चीज़ें कर सकते हो। और आप लोग हेल्प पे जा सकते हो फिर, है ना। ये तो क्लियर है, ये तो बेसिक है, तो इसका तो कंप्लीट हो गया। अब अगर हम लोग होम पे चले तो होम का तो आपको पता ही है। वर्क स्पेस पे चले तो आप अकाउंट, ये बोलेगा अगर आपका अकाउंट नहीं है तो अकाउंट बनाओ, फिर इस फ्यूचर का आप लोग यूज़ कर पाओगे। तो अगर आपको चाहिए वर्क स्पेस यूज़ करना है तो आप लोग करोगे क्या, अकाउंट बनाओगे, जो मैं अभी नहीं कर रहा क्योंकि मुझे ज़रूरी नहीं है, आप लोग कर लो, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, कर सकते हो। एक्सप्लोर पे और चीज़ें हैं एक्सप्लोर करने को, सर्च कर सकते हो। एक इनपुट फील्ड दिखाई दे रहा है, यहाँ पे हम लोग सर्च कर सकते हैं, ठीक है। ओके, इसको क्लोज करते हैं यहाँ से। और ये क्या है, ये है capture request and cookies with Postman. ये चीज़ टाइम के साथ आप लोग ऑटोमेटिक सीख जाओगे जब आप लोग इसको यूज़ करोगे, जब आपके साथ ये यूज टू हो जाएगा, डेफिनेटली आप लोग सीख ही जाओगे। छोड़ दो इस चीज़ को, इतनी ज़्यादा कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है आपकी बिगिनर लेवल पे। और यहाँ पे एक सेटिंग का आइकन दिखाई दे रहा है, इस सेटिंग पे मैं क्लिक करता हूँ तो इस तरीके से एक टॉगल होता है मेरे सामने और मुझे काफ़ी चीज़ें इसमें दिखाई देती हैं, जैसे setting, release notes, learning center, scratch pad, support center, security, privacy, बहुत सारी चीज़ें दिखाई देती हैं। तो मैं सिंपल अगर सेटिंग्स पे जाऊँ तो यहाँ पे देखो सेटिंग्स ओपन हो चुकी है और यहाँ पे जनरल सेटिंग्स मेरे सामने ओपन हो चुकी है। अब ये जैसा है वैसा रहने दो, आपको यहाँ पे कोई बिल्कुल भी छेड़छाड़ करने की नीड नहीं है, इन्होंने ऑटोमेटिक सब कुछ सेट कर ही रखा है। अगर आपको कभी आप एडवांस यूज़र हो जाते हो और आपको चाहिए नहीं यार वो चीज़ ऐसे करनी है, तो आप लोग यहाँ पे आके वो चीज़ कर सकते हो। जैसे S S L certificate verification आपका ऑन ही है, आपको ऑफ करना, ऑफ क्यों करोगे लेकिन आप लोग, ठीक है ना, मतलब ऑन ही रहना चाहिए तो। और अगर मैं आपको यहाँ पे लोकेशन पे जाऊँ तो मतलब आप का जो वर्किंग डायरेक्टरी है उसका जो लोकेशन है वो आप लोग यहाँ पे चेंज भी कर सकते हो। बहुत ही सिंपल है यार, बहुत ही सिंपल है। अगर मैं थीम्स पे जाऊं तो थीम्स पे आपको ये दो थीम प्रोवाइड करता है, एक तो लाइट थीम प्रोवाइड करता है और एक आपको डार्क थीम प्रोवाइड करता है। डार्क थीम आपको प्रीफर करूंगा कि आप लोग यूज़ करें, लेकिन अभी जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो लाइट थीम के लिए बेस्ट रहेगा, क्योंकि थोड़ा आंखों के साथ तालमेल इससे अच्छा बैठ जाएगा, ठीक है ना। मतलब चीज़ें आपको थोड़ी सी अच्छे से दिखेंगी, इसलिए मैं अभी लाइट थीम यूज़ करूँगा। डार्क थीम आप लोग यूज़ कर सकते हो अगर आप लोग एक्चुअली प्रोडक्ट पे काम कर रहे हो, आप लोग एपीआई टेस्ट कर रहे हो, अपने सिस्टम पे काम कर रहे हो, ठीक है। तो अभी तो मेरा वीडियो देख रहे हो तो मैं अभी लाइट थीम यूज़ करूँगा, यहाँ से आप लोग डार्क थीम भी कर सकते हो। शॉर्टकट्स पे जाऊँगा, शॉर्टकट्स पे इन्होंने बता रखा है अगर आप लोग कंट्रोल टी प्रेस करते हो तो ओपन हो जाएगी एक नई टैब, अगर कंट्रोल डब्ल्यू प्रेस करते हो तो एक क्लोज, एक टैब क्लोज हो जाएगी, मतलब क्लोज हो जाएगी टैब, ठीक है। ये सारी चीज़ें इन्होंने बता रखी हैं। अगर आप लोग कंट्रोल एल प्रेस करते हो तो एक रिक्वेस्ट you R L हो जाएगा, और अगर आप लोग कंट्रोल एफ करते हो तो पता ही है क्या होता है, सर्च हो जाएगा, ठीक है, सर्च साइड बार। तो ये सारी चीज़ें हैं, आप लोग एक्सप्लोर कर लेना, आ, कर लेना यार, ठीक है। ओके, डेटा पे जाके आप लोग इंपोर्ट करते, एक्सपोर्ट कर सकते हो डेटा को और इंपोर्ट कर सकते हो किसी फाइल को। Advance certification, proxy, update, about, ये बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, मुझे पता है, समझ में आ गई होगी। तो सेटिंग का खेल कुछ इस तरीके से था। फिर उसके बाद में साइन इन और क्रिएट अकाउंट का बटन है, ये बेसिक है, ठीक है, और बस इसका काम इतना ही है, ठीक है। उसके बाद में आपको एक यहाँ पे येलो स्क्रीन दिखाई देती है, ये बोल रहा है कि अकाउंट बना लो तब आप लोग यहाँ पे स्क्रैच पैड का यूज़ कर पाओगे। मुझे नहीं बनाना अकाउंट, मैं इसको इस तरीके से हटा दूंगा, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सेम जो आपका वी एस कोड होता है वैसा ही यहाँ पे है। मतलब वी एस कोड में यहाँ पे इस साइड में हमारा क्या होता है, लेफ्ट साइड के अंदर हमारा फोल्डर स्ट्रक्चर होता है। तो आप लोग ऐसा ही मान सकते हो एक फोल्डर स्ट्रक्चर है, एग्जैक्टली कोई फोल्डर स्ट्रक्चर नहीं है, लेकिन आप लोग इसको मान सकते हो कि हमारा फोल्डर स्ट्रक्चर ही है, और यहाँ पे हम लोग जो काम करेंगे वो हमको यहाँ पे दिखाई देता रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले स्क्रैच पैड लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पे एक न्यू है, यहाँ पे इंपोर्ट है। अगर मैं न्यू पे क्लिक करता हूँ तो आपके सामने इस तरीके से एक विंडो ओपन होती है, जहाँ पे आपको H T T P request, collection, environment, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देती हैं। अब आप लोग बोलोगे वेब सॉकेट रिक्वेस्ट बेटा ये क्या है, ये चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इन्होंने अच्छे तरीके से यहाँ पे बना के बताई हैं। लेकिन अगर आप लोग अकाउंट बनाओगे तब इन फीचर्स का आप लोग यूज़ कर पाओगे, ठीक है। अगर आप लोग H T T P request सीख गए, अगर आप लोग कलेक्शन बनाना सीख गए, एनवायरनमेंट सेट करना सीख गए, तो होगा क्या, ये चीज़ें आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएंगी फिर, ठीक है ना। तो हमारा जो मेन मुद्दा है वो यही है आज। तो इसको बंद करते हैं और इंपोर्ट पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो इंपोर्ट में मतलब और भी चीज़ें हैं, ठीक है, मतलब इंपोर्ट करना होता है, ओके जी। उसके बाद में इस सेक्शन के अंदर क्या है, कलेक्शन है, एपीआईज है और एनवायरनमेंट्स है, मॉक सर्वर्स है, मॉनिटर्स है, हिस्ट्री है। हिस्ट्री वही है जो आप लोगों ने पीछे काम किया वो आपको यहाँ पे दिखाई देगी। कलेक्शन, कलेक्शन आप लोग बना सकते हो, अभी बना के बताऊंगा मैं कलेक्शन क्या होता है। इस पर क्लिक करके भी आप लोग नया कलेक्शन क्रिएट कर सकते हो, यहाँ पे उसका नाम दे सकते हो और यहाँ पे आपको ट्रेस का ऑप्शन मिल जाता है, ओपन ट्रेस, ठीक है, ओके। अब एक काम करते हैं, सबसे पहले हम लोग करेंगे क्या, एक कलेक्शन बनाएंगे। तो कलेक्शन बनाने के लिए मुझे करना क्या पड़ेगा, ये जो क्रिएट कलेक्शन है इस पर मुझे क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक दो चीज़ और दिखा देता हूँ। यहाँ पे अगर आप लोग आओगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा एनवायरनमेंट, यहाँ पे आपको दिखाई देगा एनवायरनमेंट। तो मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ, अभी कोई एनवायरनमेंट सही सेट नहीं है, न्यू एनवायरनमेंट आप लोग क्लिक कर सकते हो। इस पर क्लिक करूँगा तो आप लोग यहाँ पे एनवायरनमेंट सेट कर सकते हो, जैसे ग्लोबल एनवायरनमेंट आपको सेट करना है, जो भी सेट करना है वो आप लोग यहाँ पे सेट कर सकते हो। अब ये ग्लोबल एनवायरनमेंट वेरिएबल है, बताऊंगा किस तरीके से वेरिएबल सेट करने होते हैं अपने इस रिक्वेस्ट के अंदर, हमारे कलेक्शन के अंदर बताऊंगा सारी चीज़ें। इसको अभी के लिए बंद करता हूँ और एक नीचे आपको यहाँ पे टैब दिखाई देगी, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा हाइड साइड बार। जैसे हमारा वी एस कोड होता है उसके अंदर क्या होता है, कंप्लीट यहाँ पे आ, होता है सेक्शन है ना, जहाँ पे हमारा फोल्डर स्ट्रक्चर रखा होता है। तो अगर मुझे इसको हाइड करना है तो मुझे कोई ऑप्शन मिलता है उसके ऊपर, ठीक है। यहाँ पे भी सेम नीचे दिया गया है, अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ ये देखो हाइड हो जाएगा, ओनली आपको आइकन्स दिखाई देंगे और यहाँ पे आपको कंप्लीट सेक्शन दिखाई देगा, ठीक है। इसको मैं इस तरीके से एक बार ओपन कर लेता हूँ। फाइंड एंड रिप्लेस का आपको पता ही है, अगर आपने कभी ना कभी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अंदर काम करा है, वर्ड, पावर पॉइंट, एक्सेल वगैरह के अंदर, तो वहाँ पे एक ऑप्शन होता है फाइंड एंड रिप्लेस का, मतलब उसको ढूंढ, सर्च करो और रिप्लेस करना तो रिप्लेस करो, ठीक है। कंसोल, जैसे हम लोग राइट क्लिक करके ब्राउजर के अंदर इंस्पेक्ट करते थे ना, तो हमको यहाँ पे कंसोल का ऑप्शन दिखाई देता था, सेम वही है। आपको यहाँ पे एक बटन दिया गया है, कंसोल पे क्लिक करके आप लोग अपना कंसोल ओपन कर सकते हो। इसको हटा देता हूँ। उसके बाद में रनर है, उसके बाद में ये है, इससे आप लोग मतलब अपना लेआउट चेंज कर सकते हो और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है ये। और यहाँ पे सिंपल हेल्प है, बढ़िया। अब करेंगे क्या, एक कलेक्शन क्रिएट करेंगे। तो कलेक्शन क्रिएट करने के लिए क्रिएट कलेक्शन पे मुझे क्लिक करना है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो, जैसे मैंने क्रिएट कलेक्शन पे क्लिक करा तो यहाँ पे न्यू कलेक्शन लिख के आ चुका है और ये जो क्रिएट कलेक्शन वाला यहाँ पे दिखाई दे रहा था वो जा चुका है। और यहाँ पे यहाँ पे एक नई चीज़ ओपन हो चुकी है, देखो न्यू कलेक्शन। मुझे बोल रहा है नया कलेक्शन का नाम क्या है आपका, तो मैं नया कलेक्शन का नाम कुछ भी डाल दूँ, जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ शो डेटा, कुछ भी, it's totally up to you, जो भी आप लोग रखना चाहते हो वो आप लोग यहाँ पे रख सकते हो। तो मैं शो डेटा डेटा रख सकता हूँ, या फिर मैं आ, सिंपल कुछ भी कर सकता हूँ, जैसे सिंपल प्रोजेक्ट कर सकता हूँ, मैं कुछ भी कर सकता हूँ यार। मैंने सिंपल प्रोजेक्ट कर दिया, मुझे पता है कोई खास इसका सेंस नहीं बन रहा है। आ, एक काम करते हैं, यहाँ पे अंकित प्रोजेक्ट कर देता हूँ मैं, ठीक है, अंकित प्रोजेक्ट, बढ़िया, और बस बढ़िया है। और जैसे मैं इंटरप्राइज करूँगा तो यहाँ पे एक कलेक्शन बन चुका है। अब कलेक्शन का मतलब होता है जैसे हम लोगों ने मोंगोडीबी के अंदर काम करा, उसमें कलेक्शन देखा, डॉक्यूमेंट देखा, फील्ड देखा, ठीक है, तो वो चीज़ें देखी ना, collection like that a table, तो वही चीज़ यहाँ पे भी सेम है। अब जैसे हमने यहाँ पे अंकित प्रोजेक्ट लिखा तो ये जो रिफ्लेक्ट यहाँ पे भी हुआ, देखो अंकित प्रोजेक्ट यहाँ पे भी लिख के आ चुका है। यहाँ पे ऑथोराइजेशन है, ऑथोराइजेशन अभी के लिए इस वीडियो में स्किप करूँगा क्योंकि ऑथोराइजेशन हम लोग हम जो एग्जैक्टली एक्चुअली जो प्रोजेक्ट काम करेंगे ना उस पर हम लोग बात करेंगे कि ऑथोराइजेशन, उसमें आपको बेस्ट तरीके से समझ में आएगा। फिलहाल मैंने कोई एपीआई बनाई नहीं है, खुद से बना रखी है, लेकिन आपको मैं और अच्छे से बताऊंगा जब मैं प्रोजेक्ट लेके आऊँगा तब, ठीक है, एपीआई टेस्ट करेंगे एग्जैक्टली तब। इसलिए मैं इस ऑथोराइजेशन वाले टॉपिक को एक बार स्किप करूंगा इस वीडियो के अंदर, इंपॉर्टेंट काफ़ी है लेकिन मैं इसको स्किप करूंगा, ठीक है। उसके बाद में आपको प्री एंड आपको यहाँ पे मिलता है स्क्रिप्ट, रिक्वेस्ट स्क्रिप्ट। तो इसमें क्या होता है, इसमें आप लोग अपना स्क्रिप्ट रख सकते हो। जैसे आपको एनवायरनमेंट वेरिएबल का चाहिए, बस आपको चाहिए कि भाई एक सिंटेक्स हो जो क्या करे एनवायरनमेंट वेरिएबल को गेट करे। तो इसमें मैं जैसे क्लिक करूंगा तो ये बोलेगा कि आप लोग कुछ इस तरीके से एनवायरनमेंट वेरिएबल को गेट कर सकते हो, आप लोग ग्लोबल वेरिएबल को इस तरीके से गेट कर सकते हो, आप लोग कोई वेरिएबल गेट करना चाहते हो तो वो आप लोग इस तरीके से कर सकते हो। फिलहाल इनकी मुझे कोई नीड नहीं है, इसको मैं हटा देता हूँ। और उसके बाद में टेस्ट करना हो टेस्ट कर लो, वेरिएबल आपको सेट करना हो वेरिएबल सेट कर लो। आऊँगा इन वेरिएबल्स पे मैं अभी थोड़ी देर में, टेंशन नहीं रहनी है। ओके, अब करेंगे क्या, अब यहाँ पे आपको आई का मतलब यहाँ पे वॉच कर सकते हो, देख सकते हो। फिर आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है रन का, एक्सपोर्ट का, डिलीट का। ये सिंपल सी तरीके हैं जो हर कोई यूज करता ही है। और अगर आप लोग डेवलपर हो, अगर आपको चीज़ें, आप लोगों ने काफ़ी प्रोजेक्ट बना रखे हैं, आप लोगों ने कभी ना कभी एपीआई पे काम करा है, तो ये चीज़ आपको समझ में आ जानी चाहिए और आ गई होगी, मेरे बताने से पहले ये चीज़ समझ में आ गई होगी, तो इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट हम लोग करेंगे नहीं। अब एक काम करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक कलेक्शन बनाया अंकित प्रोजेक्ट। अब मैं बात करूंगा एक रिक्वेस्ट किस तरीके से बनाई जाती है, एक रिक्वेस्ट किस तरीके से ऐड करी जाती है। रिक्वेस्ट ऐड कर सकते हो आप लोग न्यू पे क्लिक करके डायरेक्टली बिना कलेक्शन बनाए हुए इस पे क्लिक करके, ठीक है। लेकिन हम लोग चलेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो हम लोग करेंगे क्या, राइट क्लिक करेंगे और ऐड रिक्वेस्ट का आपको ऑप्शन मिलेगा। कहाँ पे करेंगे राइट क्लिक, हम लोग करेंगे जो भी हमारा यहाँ पे कलेक्शन बना है इस पे, और हम लोग यहाँ पे राइट क्लिक करके देखो आपको ऐड रिक्वेस्ट, ऐड फोल्डर, अगर आपको इस कलेक्शन को रीनेम करना हो, अच्छा देखो रीनेम आप लोग यहाँ से भी कर सकते हो, इस पर क्लिक करके मैं रीनेम कर सकता हूँ। अगर मैं इस पर राइट क्लिक करूँगा तो भी रीनेम कर सकता हूँ। अगर यहाँ पे मैं इस पे ये जो आपको थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं इस पर क्लिक करूँगा तो भी मैं यहाँ से क्या कर सकता हूँ, इसको रीनेम कर सकता हूँ। ये देखो रीनेम का ऑप्शन यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है।
ओके, तो मैं यहाँ पे सबसे पहले करूँगा क्या, यहाँ पे मैं एक रिक्वेस्ट को ऐड करना चाहता हूँ और मैं मेरी ए पी आई को टेस्ट करना चाहता हूँ। अब वो ए पी आई कहाँ से आएगी उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन पहले एक रिक्वेस्ट ऐड करते हैं। तो मैं क्या करूँगा, ऐड रिक्वेस्ट पे क्लिक करूँगा, ठीक है। तो यार आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे एक रिक्वेस्ट को ऐड करा तो यहाँ पे न्यू रिक्वेस्ट करके यहाँ पे आ चुका है। ये मुझे बोल रहा है आपकी रिक्वेस्ट का नाम क्या है, नाम डाल दो। तो रिक्वेस्ट का नाम मैं कुछ भी डाल सकता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे सिंपल आ, कुछ भी, जैसे शो डेटा नाम से मैं एक इस तरीके से बना रहा हूँ रिक्वेस्ट, और मैं एंटर प्रेस करूँगा तो मैंने जो भी शो डेटा यहाँ पे रखा है वो यहाँ पे भी रिफ्लेक्ट हो जाएगा, ठीक है। मतलब हमने एक कलेक्शन बनाया, उसके अंदर हम लोगों ने एक रिक्वेस्ट को ऐड करी। अब यहाँ पे ये बोल रहा है, पाथ आपको बता रहा है, आप अंकित प्रोजेक्ट्स के अंदर एक शो डेटा नाम से आपने रिक्वेस्ट बनाई है, देखो पाथ कंप्लीटली ये बता रहा है, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा नीचे आओगे ना इसके, तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा मेथड। देखो गेट, अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो गेट है, पोस्ट है, पुट है, पेज है, डिलीट है, copy, head option, link, unlink, purge, बहुत सारी चीज़ें इसमें है। लेकिन जो मोस्टली यूज होते हैं वो होता है get, post, put, page, delete. अब देखो गेट का मतलब होता है डेटा को रिट्राइव करना, मतलब डेटा को रीड करना। अगर पोस्ट का यूज करोगे आप लोग तो डेटा को मतलब क्रिएट करोगे, ठीक है। अगर पुट और पेज का यूज करोगे तो डेटा को अपडेट करोगे। अब और पुट और पेज दोनों अलग अलग चीज़ें होती है, डेटा को अपडेट करने के लिए इन दोनों चीज़ों का यूज करा जाता है। पुट का मतलब ये होता है कि कंप्लीट डेटा को क्या करना, अपडेट करना। पेज का मतलब होता है कोई सैंपल डेटा है, किसी एक पर्टिकुलर डेटा को अपडेट करना, उसके केस में आप लोग क्या यूज करोगे, पेज यूज करोगे। डिलीट का सिंपल सा मतलब आपको पता ही है, कॉपी कर सकते हो, ये सारी चीज़ें हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोग कर लेना, मैं अभी आपको बताऊंगा, एक बेसिक सा बताऊंगा, get, post, put, page, delete तो आपको बताऊंगा इस वीडियो में, ठीक है। बाकी चीज़ें भी आपको समझ में आ जाएंगी। ओके, अब यहाँ पे आपको मिलेगा एक सिंपल सा इनपुट फील्ड, जहाँ पे आप लोग अपना लिंक डाल सकते हो उस ए पी आई का। अब वो ए पी आई का लिंक कहाँ से लेके आएंगे उसके बारे में बात करते हैं। अगर आप लोगों ने एक बार यहाँ पे लिंक डाल दिया, फिर आपको यहाँ पे सेंड का बटन दिखाई देता है, इस पर आप लोग क्लिक करोगे तो आपको इसमें रिस्पॉन्स मिलेगा। अगर वो है तो ठीक, नहीं है तो ठीक, ठीक है, काम कर रही है तो ऑप्शन मिलेगा। और यहाँ पे आपको पैराम्स दिखाई दे रहे हैं। पैराम्स का मतलब होता है पैरामीटर, वो पैरामीटर आप लोग यहाँ पे सेट कर सकते हो। ये भी बताऊंगा किस तरीके से सेट करने होते हैं। ऑथोराइजेशन मैंने आपको बोल ही दिया, एक बार इस टॉपिक को स्किप करते हैं। हेडर्स, हेडर्स का मतलब ये है कि आप लोग हेडर्स मतलब हम राइट क्लिक करके जो ब्राउजर के अंदर हेडर्स को चेकआउट करते थे ना, वही है सिंपल। उसके बाद में आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देता है बॉडी का, ये भी बताऊंगा। प्री रिक्वेस्ट स्क्रिप्ट, यहाँ पे आप लोग अपनी जो जावा स्क्रिप्ट नहीं होती क्या, देखो इन्होंने बता भी रखा है यहाँ पे, Pre script scripts are written in JavaScript and run before the request is sent, learn more. इस पे जाके आप लोग और चीज़ें देख सकते हो। जो आपकी जावास्क्रिप्ट होती है जो आप लोग रखते हो अपने कोड के अंदर, मतलब जो भी आप लोग लिखते हो ना वो आप लोग यहाँ पे रख सकते हो, इसको टेस्ट कर सकते हो। सेटिंग का ऑप्शन दिया गया है, ये सेटिंग्स वही हैं जो अभी मैंने आपको बताई थी, बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है। ओके जी, बहुत बढ़िया। इसको करते हैं क्लोज और बस अभी के लिए हम लोग करेंगे क्या, अभी के लिए हमको एक ए पी आई चाहिए टेस्ट करने के लिए, ठीक है। तो हम लोग करेंगे क्या, गूगल क्रोम पे चलेंगे यहाँ पे, और यहाँ पे जाने के बाद नई टैब ओपन करूँगा मैं, और यहाँ पे मैं टाइप करूँगा फेक ए पी आई। यहाँ पे मैं टाइप करूँगा फेक ए पी आई, इंटरप्रेज करूँगा, और ये जो लिंक मुझे दिखाई दे रहा है JSON place holder free fake REST A P I, तो मैं क्या करूँगा, इस पर क्लिक करूँगा। तो यार आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इसकी वेबसाइट कुछ इस तरीके से दिखाई देती है। इससे हमको अभी के लिए कोई मतलब नहीं है। हम लोग करेंगे क्या, थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ पे नीचे आएंगे थोड़ा, और मुझे बोला ट्राई कर लो इसको, इसको ट्राई कर लो। नीचे आते हैं और यहाँ पे कुछ और, ये देखो रूट्स, ये देखो रूट्स है। तो अगर मुझे गेट मेथड का यूज़ करके डेटा को रीड करना है तो गेट मेथड का यूज़ करके हम लोग डेटा को रीड करते हैं, वो तो एक सिंपल सी बात है। लेकिन हम लोग करेंगे क्या, यहाँ पे दो पोस्ट दिखाई दे रहा है, इस पर राइट क्लिक करेंगे और open link in new tab पे क्लिक। ऑलराइट, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इसने लिंक जो मैंने यहाँ पे रखा है, मतलब जो भी इसमें मैंने डाला वो इसका ए पी आई इसने दे दिया कि ये आपको इस तरीके से एक डेटा मिल रहा है। अब यार बात ऐसी है कि जो काम आप लोग postman से कर सकते हो वो आप लोग ब्राउज़र से भी कर सकते हो। अब आप लोग बोलोगे तो फिर postman क्यों इंस्टॉल करवाया है? देखो रीज़न क्या है कि कुछ चीज़ें होती हैं जो आप लोग ब्राउज़र से बहुत तिकड़िम करके आप लोग वो चीज़ें करोगे, मतलब बहुत ज़्यादा आपको चीज़ें करनी पड़ेंगी इसके बाद में, तब ये चीज़ आपकी होगी, ठीक है। ब्राउज़र के अंदर आपको सब कुछ यहाँ पे पैक करके इन्होंने दिया हुआ है postman के अंदर। मतलब अगर मुझे ए पी आई को टेस्ट करनी है तो मैं डायरेक्टली ब्राउज़र के अंदर लिंक टाइप कर दूंगा तो वो हो जाएगा, ठीक है। लेकिन मुझे डेटा को अपडेट करना रहा, डेटा को क्रिएट करना रहा, वो सारी चीज़ें मैं ब्राउज़र से भी कर सकता हूँ, लेकिन वो एक अलग लेवल है, वो एक अलग लेवल है, इसलिए आपको उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होंगी। इसलिए हमको एक postman काफ़ी अच्छी फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, तो इसका यूज़ आप लोग करो, बेटर है। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा और ये जो लिंक है मैंने लिया है इसको कंप्लीट कॉपी करेंगे, postman पे चलेंगे और यहाँ पे जो यू आर एल दिखाई दे रहा है इस पर पेस्ट करेंगे और यहाँ पे सिंपल सेंड का ऑप्शन है। अब देखो यहाँ पे एक एरो दिखाई दे रहा है, इसका मतलब आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हो। सेंड और डाउनलोड का मतलब है सेंड करो डाउनलोड करो। अभी के लिए मुझे ओनली सेंड ही करना है तो मैं सेंड पे क्लिक करूँगा। अब जैसे मैंने सेंड पे क्लिक, तो आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो user I D, I D one, user I D one, user I D, मतलब जो भी डेटा मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा था इस ब्राउज़र के अंदर वो मुझे यहाँ पे प्रॉपर्ली दिखाई दे रहा है, मेरी ए पी आई काम कर रही है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इसका स्टेटस कोड, स्टेटस कोड हमको ब्राउज़र के अंदर दिखाई देता है ना, दो सौ है, मतलब ओके है।
इसमें इसको इतना टाइम लगा, एम एस का मतलब मिली सेकेंड है, ठीक है। और यहाँ पे इसका साइज़ इतना है, इसको सेव करना सेव कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे बॉडी पे हूँ अभी मैं, तो कुकीज़ पे जा सकता हूँ, यहाँ पे कोई सेट नहीं करी है मैंने और करूँगा भी नहीं मैं। हेडर्स पे जाके मुझे और इसके बारे में थोड़ी जानकारी मिल जाएगी। टेस्ट करना हो रिजल्ट को, ओके। अब अगर मैं बॉडी पे जाता हूँ, प्रीटी है, अगर मैं रो पे जाता हूँ तो रो में कुछ ये इस तरीके से दिखाई देता है, और अगर मैं प्रीव्यू पे जाता हूँ तो ये कुछ इस तरीके से दिखाई देता है, जो भी हमारा डेटा है वो। और अगर मैं विजुलाइज पे जाता हूँ तो मुझे इसको सेट नहीं कर रखा मैंने, ठीक है। ये setup the visualizer for this request, कोई दिक्कत वाली बात नहीं करेंगे, कोई ज़रूरी नहीं है। प्रीटी पे रखो, आपका काम बन रहा है तो। और प्रीटी पे जैसे आप लोग क्लिक करते हो तो ऑटोमेटिक जेसन के अंदर हमको चीज़ें रख देता है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे क्लिक करके इसको क्या कर सकते हो, कॉपी कर सकते हो, यहाँ पे आप लोग सर्च कर सकते हो, ठीक है। ये चीज़ें आप लोग यहाँ पे कर सकते हो। तो इस तरीके से हमने करा क्या, हमने हमारी ए पी आई को टेस्ट करा, जो हमने क्या करा, एक डेटा को प्रॉपरली एक इस लिंक से हमने डेटा को प्रॉपरली रीड करा और देखा किस तरीके से चीज़ें होती हैं। I hope that it makes sense, ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। ओके, अब हम लोग बात करेंगे सिंगल डेटा को किस तरीके से हम लोग कर सकते हैं एक्सेस, मतलब किस तरीके से रीड कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं एक रिक्वेस्ट बनाऊंगा अलग से। अब रिक्वेस्ट की कोई लिमिट नहीं है, आप लोग कितनी भी रिक्वेस्ट यहाँ पे बना सकते हो, ये जो खाली सेक्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन वही बात है कि अगर मैं इसके ये मैं वो चीज़ इसके अंदर भी यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है, वो चीज़ मैं इसके अंदर भी यूज़ कर सकता हूँ, तो मैं इसके अंदर वो चीज़ यूज़ करूँगा नहीं, मैं अलग अलग चीज़ें आपको करके बताऊँगा। तो इसलिए मैं क्या करूँगा, एक रिक्वेस्ट और बनाऊँगा और मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा। अब आपको पता है किस तरीके से बनाई जाती है, ऐड रिक्वेस्ट पे क्लिक। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो रिक्वेस्ट यहाँ पे ऐड हो चुकी है। मुझे बोल रहा नाम डाल दो बस आप तो, ठीक है, आप लोग नाम डाल दो। और जैसे मैंने यहाँ पे नाम क्या डालूँ, मैं एक सिंगल, ठीक है, सिंगल डालना था, सिंगल शो डेटा इंटरप्रेज करूँगा, सिंगल शो डेटा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और अब मुझे एक सिंपल सेम एक ही डेटा को मुझे एक्सेस करना है, तो क्या करूँगा मैं मैं देखूँगा कि यार मुझे कोई चीज़ मिलती है क्या यहाँ पे इसके अंदर, तो इसके अंदर नहीं, इसके अंदर ये देखो इन्होंने बता रखा है अगर आपको एक डेटा को ऐड करना है तो आप लोग सिंपल आईडी डाल दो वन, सिंपल उस पोस्ट और आईडी इस तरीके से वन पास कर दो। तो मैंने कर क्या रखा है, मैंने उसको तो कंप्लीट कॉपी कर ही रखा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा अपने postman पे और यहाँ पे इस यू आर एल के अंदर पास करूँगा वो जो मैंने लिंक कॉपी करा था वो पोस्ट और वन टाइप कर दूंगा। इसका मतलब क्या है, जो भी मैंने यहाँ पे आईडी डाली है वो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, उस डेटा को मैं यहाँ पे रीड करना चाहता हूँ। तो मेरा गेट मेथड ही रहेगा अभी के लिए, मैं इसको चेंज नहीं करना चाहूँगा। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा आपको मैं, आप लोग हेडर पे आओगे और हेडर पे आपको यहाँ पे इस की के अंदर लिखना पड़ेगा एक्सेप्ट। ये लिखो या ना लिखो कोई बड़ी बात नहीं है, पब्लिक अगर ए पी आई है तो।
लेकिन जब बात एपीआई प्रोटेक्टेड की आती है, मतलब वो एपीआई जो प्रोटेक्टेड है, तब आपको ये चीज़ वहाँ पे लिखनी है। तो आप लोग इसकी आदत डाल लो, लिख लो यहाँ पे सिंपल एक्सेप्ट, आप लोग यहाँ पे लिख लो एक्सेप्ट और यहाँ पे लिख लो एप्लीकेशन जेसन। यहाँ पे क्या लिखोगे आप लोग, एप्लीकेशन जेसन लिखोगे, एंटर प्रेस करोगे और सेंड वाले बटन पे क्लिक। आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो, आपके सामने इस तरीके से डेटा दिखाई देगा, यूजर आईडी आईडी वन, बस आपके सामने एक डेटा ही दिखाई देगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम लोग एक सिंगल डेटा को भी यहाँ पे शो कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं। अगर मैं इस आईडी वन की जगह डाल दूँ चार, ठीक है, तो जो भी हमारी आईडी चार से मैच होती है वो मुझे यहाँ पे दिखाई देगी, यूजर आईडी नहीं, आईडी चार। अगर मैं सेंड पे क्लिक तो आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो आईडी चार यहाँ पे दिखाई दे रही है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है यार, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो इस तरीके से हम लोग एक सिंपल सिंगल शो कर सकते हैं डेटा को, ठीक है। ओके जी, बहुत बढ़िया। अब एक करेंगे क्या, अब मैं बताऊंगा पैरामीटर्स किस तरीके से आप लोग डालते हो, ठीक है। पैरामीटर्स किस तरीके से डालते हो, पैरामीटर्स का भी इन्होंने बताया है यार, पैरामीटर्स का भी इन्होंने बताया है। तो मैं करूँगा क्या, पैरामीटर्स का बताया है इन्होंने, तो आपको क्या करना है पैरामीटर्स के लिए, देखो गेट एंड डो, ये जो क्वेश्चन मार्क दिखाई दे रहा है ना, मैं एक काम करता हूँ इसको कंप्लीट कॉपी कर लेता हूँ यार, मैं कॉपी कर लेता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं करूँगा क्या, यहाँ पे चल के एक रिक्वेस्ट ऐड कर लूँगा नई, जहाँ पे मैं आपको बताऊँगा पैरामीटर्स किस तरीके से इसमें क्रिएट करने होते हैं। तो मैं राइट क्लिक करूँगा इस पर, ऐड रिक्वेस्ट पे क्लिक कर, ऑल राइट, और यहाँ पे मैं उस लिंक को पेस्ट कर दूंगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। पोस्ट्स मैंने डाल दिया। उसके बाद मैं करूँगा क्या, यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे जाने के बाद में मैं इसको कंप्लीट कॉपी कर लूँगा, इतना जो भी है जो भी है इसको मैं इस तरीके से कॉपी कर लूँगा। यार ये एक क्यों नहीं हो रहा है, तो इसको मुझे करना है, या फिर मैं राइट क्लिक करके यहाँ पे open link in new tab पे क्लिक करता हूँ और आपको दिखा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से ओनली जिसकी पोस्ट आईडी वन है और पोस्ट आईडी वन है, पोस्ट आईडी वन है, जिसकी भी पोस्ट आईडी वन है ओनली वो डेटा मेरे सामने दिखाई दे रहे हैं, सारे डेटा मुझे नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरीके से मैं पैरामीटर सेट कर सकता हूँ, लेकिन मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखो कॉपी करता हूँ मैं इसको और यहाँ पे मैं चलता हूँ postman पे और इसको मैं सिंपल यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और अब देखो यार, जैसे मैंने यहाँ पे पोस्ट आईडी यहाँ पे कंप्लीट मैंने लिखा ना, तो ये जो पैरामीटर्स है ये देखो यहाँ पे इसका ये ग्रीन आ चुका है यहाँ पे ये डॉट, ठीक है, मतलब एक्टिव है। और आप लोग ऑटोमेटिक यहाँ पे देख सकते हो पोस्ट आईडी इसमें की लिख के आ चुकी है, पोस्ट आईडी ऑटोमेटिक, और जिसकी वैल्यू यहाँ पे वन है। अगर मैं यहाँ पे वन की जगह लिख देता हूँ चार, तो इसमें इसकी वैल्यू ऑटोमेटिक रिफ्लेक्ट हो जाएगी और मुझे यहाँ पे चार मिल जाएगा, ठीक है। अब मैंने एक इसमें गड़बड़ी कर दी कि मुझे यहाँ पे इसका रिक्वेस्ट का नाम करना था पैराम्स, पैराम्स, ठीक है। इंटरप्रेस करूँगा तो पैराम्स का मतलब पैरामीटर, और हेडर पे जाऊँगा, जो चीज़ें मैंने आपको बताई थी आपको लिखना है एक्सेप्ट, ये तो आपको लिखना ही है। उसके बाद में आपको लिखना है यहाँ पे एप्लीकेशन जेसन, कुछ इस तरीके से, कुछ नहीं करना, गेट मेथड हमारा सही है, इसको रहने दो और सब कुछ सही है, ठीक है। रिस्पॉन्स गेट, आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो, जिसकी भी पोस्ट आईडी चार से मैच हुई, जिसकी भी पोस्ट आईडी चार से मैच हुई वो डेटा मेरे सामने यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो। तो कुछ इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, हमारा कर सकते हैं यहाँ पे पैरामीटर सेट, ठीक है। I hope that it make sense. Parameter आपको सेट करने आ गए होंगे। अब आप लोग पैरामीटर्स पे जाके आप लोग और कोई पैरामीटर भी यहाँ पे सेट कर सकते हो, ठीक है। तो मेरे पास अभी कोई पैरामीटर मैं नहीं देना चाहता, अगर आपको देना है तो आप लोग यहाँ पे दे सकते हो, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से कर सकते हो। ओके जी, गेट मेथड हमने देख लिया, काफ़ी अच्छे तरीके से इसको एक्सप्लेन हमने कर लिया है। अब बात करेंगे पोस्ट मेथड के बारे में। पोस्ट का मतलब होता है डेटा को क्रिएट करना, ठीक है, मतलब डेटा को इंसर्ट करना, क्रिएट करना, कुछ भी बोल दो। तो हम लोग करेंगे क्या, हम लोग यहाँ पे चलेंगे, मुझे अच्छी सी चीज़ यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं इसको तो कर देता हूँ बंद, ठीक है। और यहाँ पे मैं चल के करूँगा क्या, यहाँ पे मैं चलूँगा पोस्ट पे, मुझे गाइड का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर क्लिक करूँगा, राइट क्लिक करूँगा और open link in new tab पे क्लिक। ऑलराइट, तो आप लोग देख सकते हो मैं गाइड वाले पेज पे आ चुका हूँ और मैं यहाँ पे जाऊँगा और ये देखो क्रिएटिंग ए रिसोर्स मुझे यहाँ पे मिल रहा है। मुझे डेटा को क्रिएट करना है तो इस यू आर एल पे मुझे हिट करना है। उसके बाद मुझे जो डेटा अपडेट करना है उसके अंदर मुझे जैसे टाइटल को क्रिएट करना है, जैसे कोई भी नाम डालना है वो डाल सकता हूँ, बॉडी में यहाँ पे डाल सकता हूँ, यूज़र आईडी जो भी मुझे डालना है वो डाल सकता हूँ। तो ये जो कंप्लीट लिंक है इसको मैं कॉपी करूँगा, लेकिन उससे पहले मुझे एक रिक्वेस्ट ऐड करनी पड़ेगी इस postman के अंदर। तो मैं यहाँ पे सिंपल जाके राइट क्लिक करूँगा, ऐड रिक्वेस्ट पे क्लिक करूँगा। ऑलराइट, और मैं करूँगा क्या, यहाँ पे सिंपल इस रिक्वेस्ट का नाम मैं डाल दूंगा, क्या डाल दूंगा मैं रिक्वेस्ट का नाम, मैं रिक्वेस्ट का नाम यहाँ पे डाल दूंगा सिंपल क्रिएट डेटा, इस तरीके से, ठीक है। क्रिएट डेटा एंटरप्राइज करूँगा तो अंकित प्रोजेक्ट के अंदर क्रिएट डेटा यहाँ पे क्रिएट हो चुका है, मतलब एक हमारा जो रिक्वेस्ट है वो क्रिएट हो चुकी है। मैं मेथड इस बार गेट नहीं पोस्ट यूज करने वाला हूँ क्योंकि क्रिएट करना है डेटा, और इस यू आर एल को मैं यहाँ पे सिंपल पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। ओके, सिंपल पैरामीटर्स कोई ऐड नहीं करने हैं, ऑथोराइजेशन छोड़ दो, हेडर्स पे जाऊंगा। यहाँ पे मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, आपको लिखनी है एक्सेप्ट, और उसके बाद में आपको यहाँ पे डालना है एप्लीकेशन जेसन, कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब डेटा आप लोग ऐड कैसे करोगे, आपको डेटा अगर ऐड करना है मतलब क्रिएट करना है तो आप लोग बॉडी पे जाओ, ठीक है, और यहाँ पे देखो आपको चीज़ें दिखाई देंगी, नन नहीं, आप फॉर्म डेटा कर सकते हो, आप लोग X W W form data U R L encoded कर सकते हो, रो पे क्लिक आप लोग देख सकते हो, बाइनरी कर सकते हो, ग्राफक्यूएल, खैर कोई बड़ी बात नहीं है। हम लोग यहाँ पे X W W form U R L encoded देखते हैं क्योंकि ये ईजी है और सरल से आपको समझ में आ जाएगा। तो मुझे देखना पड़ेगा अपडेट करना क्या है, मुझे अपडेट नहीं सॉरी क्रिएट क्या करना है, अपडेट नहीं यार क्रिएट क्या करना है, अपडेट अलग चीज़ हो गई। तो यहाँ पे मैं टाइटल लिखूंगा, बॉडी लिखूंगा, U R L user I D लिखूंगा, not U R L user I D लिखूंगा। तो मैं करूंगा क्या, मैं यहाँ पे जाऊंगा और मैं यहाँ पे लिखूंगा सिंपल टाइटल, यहाँ पे लिखूंगा मैं टाइटल, और टाइटल की जो वैल्यू होगी मैं कुछ भी डाल देता हूँ। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ अंकित जांगिड़, ठीक है, ओके, अंकित जांगिड़ डाल देता हूँ यार, मैं अंकित लिख देता हूँ एक बार, कोई बड़ी बात नहीं है, जब अपडेट करेंगे तब अंकित जांगिड़ लिख देंगे, ठीक है। और उसके बाद मैं यहाँ पे बॉडी पास कर देता हूँ, मैं कुछ भी डाल देता हूँ, this is the body, और मैंने स्पेलिंग गलत कर दी दिस की, this is the, यार स्पेस क्यों नहीं काम कर रहा है, okay, and body simple, okay. Description आप लोग रखना चाहो रख सकते हो, मैं नहीं रख रहा हूँ। की पे जाऊँगा और मैं यहाँ पे लिखूँगा यूज़र और आईडी, यूज़र आईडी क्या, मैं कुछ भी जैसे चार सौ डाल दी मैंने, यूज़र आईडी चार सौ डाल दी, कुछ भी डाल सकते हो। तो डेटा क्रिएट करके मुझे दे देगा। अगर मैं सेंड पे क्लिक, तो यार आप लोग यहाँ पे देख सकते हो टाइटल और बॉडी, this is body, और यूज़र आईडी मुझे चार सौ दिखाई दे रही है। और ये जो आईडी आपको वन ज़ीरो वन दिखाई दे रही है कि यूनिक आईडी है, मतलब इस आईडी से आप लोग इस कंप्लीट डेटा को एक्सेस कर सकते हो, ये ऐसा बोल रहा है, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा किस तरीके से हम लोग डेटा क्रिएट करा, तो कुछ इस तरीके से हम लोग डेटा को क्रिएट कर सकते हैं। ओके, अब हम लोग बात करते हैं डेटा को क्रिएट कर दिया, हम अपडेट कैसे कर सकते हैं। तो अपडेट करने के लिए किसी आपको यूनिक आपको आइडेंटिटी होनी चाहिए। जैसे यहाँ पे बोला है कि अगर आप लोग पोस्ट के अंदर किसी एक को चाहते हो, मतलब आपको इस कंप्लीट यू आर एल को हिट करना है, उसके बाद में जो भी आपको डेटा अपडेट करना है वो डेटा आप लोग यहाँ पे डालो, आपका डेटा अपडेट हो जाएगा, ठीक है ना। तो डेटा हम लोग अपडेट करेंगे अब इसमें, तो हम लोग करेंगे क्या, हम लोग यहाँ पे चलेंगे और यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, एक रिक्वेस्ट को ऐड, और यहाँ पे जाके मैं लिखूंगा डेटा को अपडेट करना, तो अपडेट एंड डेटा सेट करूंगा, ठीक है। और यहाँ पे जो मुझे यू आर एल दिखाई दे रहा है इसके अंदर मैं सिंपल हमारे इस लिंक को पेस्ट कर दूंगा जो हमने कॉपी करा है। और अब यार गेट और पोस्ट नहीं कर रहा है, अगर मुझे डेटा अपडेट करना है तो मैंने आपको बताया था या तो पुट यूज करो या फिर पैच यूज करो, ठीक है। पैच मतलब है किसी पर्टिकुलर डेटा को अपडेट करना, पुट मतलब कंप्लीट डेटा को ऐड कर अपडेट करना। तो मैं इस कंप्लीट डेटा को अपडेट करना चाहूँगा तो पुट का यूज करूँगा। और पैरामीटर्स कुछ नहीं देना है आपको, हेडर पे आना है, हेडर पे आपको यहाँ पे लिखना है एक्सेप्ट, और उसके बाद में आपको इसका वैल्यू जो टाइप वो देना आपको एप्लीकेशन जेसन। ओके, डिस्क्रिप्शन कुछ देना नहीं है। आप लोग अगर अपडेट करना चाहते हो तो बॉडी पे जाओ, यहाँ पे आप लोग X W W form U R L encoded इसको ही हम लोग यूज़ करेंगे। सबसे पहले मुझे क्या अपडेट करना है, सबसे पहले मुझे मान लो इसका टाइटल फोर है, बॉडी बार है, यूज़र I D one है, तो मुझे इन तीनों डेटा को अपडेट करना है। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे जाऊँगा, ठीक है, और यहाँ पे जाने के बाद मैं टाइप करूँगा सबसे पहले तो इसका टाइटल, टाइटल मैं डाल देता हूँ अंकित जांगिड़, ठीक है। ओके, डिस्क्रिप्शन नहीं डालते हैं और फिर हम लोग डालेंगे बॉडी। बॉडी में हम लोग पास करेंगे यहाँ पे आ, कुछ भी, जैसे सम कंटेंट मैंने पास कर दिया और उसके बाद मुझे यहाँ पे यूज़र आईडी सेट करनी है, यूज़र आईडी सेट करनी है, यूज़र आईडी कुछ भी, जैसे मैंने पाँच सौ डाल दी। ओके, पाँच सौ डालनी थी इस तरीके से, और मैं सिंपल सेंड पे क्लिक करूँगा तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो title Ankit Jangid, body some content, user I D पाँच सौ, डेटा क्या था, डेटा था ये, और इसको हम लोगों ने अपडेट कर दिया और वो कुछ मुझे अभी इस तरीके से दिखाई दे रहा है इसके अंदर, ठीक है, रिस्पॉन्स में। और स्टेटस कोड दो सौ हो गया, सब कुछ सही है, तो बड़ी अच्छी बात है यार, बहुत अच्छी बात है, हम लोगों ने डेटा को अपडेट भी कर दिया। अब अगर डेटा को डिलीट करना हो तो डेटा को डिलीट किस तरीके से करा जाएगा मैं आपको बताता हूँ। डेटा को अगर डिलीट करना हो तो पैचिंग का भी इन्होंने बताया है, इससे भी आप लोग कर सकते हो, लेकिन इसमें आपको एक डेटा आईडी अपडेट होकर मिलेगा, ठीक है। अगर आपको डिलीट करना है तो आपको सिंपल करना क्या है, इस यू आर एल को हिट करना है, फिर आपका मेथड डिलीट होना चाहिए, डेटा डिलीट हो जाएगा जो भी आपकी आईडी है वो, ठीक है। तो मैं सिंपल इसको कॉपी करूँगा इस तरीके से, मैंने ऑलरेडी कॉपी कर ही रखा है, इसको इस तरीके से कॉपी करूँगा और मैं यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे एक रिक्वेस्ट को मैं ऐड करूँगा और इसमें आगे इस यू आर एल में मैं सिंपल पेस्ट कर दूंगा। गेट की जगह मैं यहाँ पर चाहूँगा डिलीट कर दो, और हेडर्स पे आपको पता है क्या लिखना है, आपको लिखना है सिंपल एक्सेप्ट, और यहाँ पे आपको लिखना है एप्लीकेशन जेसन, ठीक है, ओके। और फिर आपको बॉडी पे आना है, बॉडी पे आपको यहाँ पे X W W form U R L encoded पे जाना है। कोई बड़ी बात नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर मुझे डेटा को डिलीट करना है, यहाँ पे कुछ नहीं डालना है, तो आपको सिंपल रिस्पॉन्स मिल जाएगा। अगर आप लोगों ने डेटा डिलीट करना चाहा तो इस वन का आपको डेटा डिलीट होकर मिल जाएगा। अगर मैं सेंड पे क्लिक करता तो आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो मुझे यहाँ पे कुछ नहीं मिल रहा है, एम्प्टी एक ऑब्जेक्ट मिल रहा है, मतलब वो डेटा यहाँ पे डिलीट हो चुका है, ठीक है ना। स्टेटस कोड दो सौ हो गया, सब कुछ सही है, इतना टाइम लगा, इतना साइज है इसका, बहुत ही बढ़िया। इस तरीके से हम लोग हमारे डेटा को डिलीट कर सकते हैं। लेकिन मैंने गलती कर दी, इसका नाम मैंने यहाँ पे डाला नहीं, तो मैं यहाँ पे simple delete and data pass कर दूंगा, ठीक है, ओके। तो मैंने इस रिक्वेस्ट का नाम पास कर दिया delete data. I hope that it makes sense, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो हम लोगों ने एक सिंपल सा कर्ड ऑपरेशन इसके अंदर देख ही लिया, तो ये बेसिक था। और ये जो मेथड्स और होते हैं इनको आप लोग एक्सप्लोर कर लेना, मैं बताऊंगा मैं बताऊंगा आगे आने वाले वीडियो में जब हम लोग इसका यूज़ करेंगे तो देखेंगे इनको भी। लेकिन अभी के लिए अगर मैं बताने बैठ गया ना तो यार वीडियो लंबा हो जाएगा। देखो इतना वीडियो तो हमको बनाना ही था, क्योंकि ये चीज़ आपको बेसिक तो चीज़ें समझ में आनी ही चाहिए, है ना। तो अगर कोई बिगिनर देख रहा है तो ये चीज़ें बेसिक है, उनको इतनी एटलीस्ट आनी चाहिए इसके अंदर। बहुत ही बढ़िया। अब अगर मैं आपको बताऊं तो इसमें एक चीज़ और होती है, आप लोग वेरिएबल सेट कर सकते हो। आप लोग वेरिएबल कैसे सेट कर सकते हो, जैसे मैं आपको बताऊं, जैसे मैं आपको पहली रिक्वेस्ट के अंदर लेके चलूँ शो डेटा पे, तो आप लोग यहाँ पे देखोगे ये जो कंप्लीट पार्ट है इतना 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 डॉट कॉम वाला पार्ट है ना, ये क्या हो रहा है, मतलब यहाँ से लेके देखो आपको दिखाता हूँ, ये इसमें रिपीट हो रहा है, इसमें सेम है, इसमें सेम है। फिर अगर मैं यहाँ पे जाऊँ तो इस पर भी सेम है। अगर मैं यहाँ पे पैरामीटर्स पे जाऊँ तो इसमें भी डॉट कॉम यहाँ तक सेम है। अगर मैं यहाँ पे जाऊँ तो इसमें भी सेम है। अगर मैं यहाँ पे यूज़र, इसमें भी सेम, मतलब सभी में सेम है यार ये। तो आप लोग इसको सॉर्ट कर सकते हो और यूज़ कर सकते हो आप लोग वेरिएबल का। अब आप लोग वेरिएबल का कैसे यूज़ करोगे, आप लोग को यहाँ पे अंकित प्रोजेक्ट इस पर क्लिक करना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद भी आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा वेरिएबल्स का, इस पर जाओ और वेरिएबल्स आप लोग यहाँ पे सेट कर दो। एक तरीका तो ये है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे वेरिएबल्स का नाम रखो, आप लोग यहाँ पे इनिशियल वैल्यू डालो, इसका करंट वैल्यू डालो, सेव कर दो। एक तरीका तो ये है। और दूसरा तरीका ये है कि आप लोग करो क्या, जितना आपको सेम मतलब लग रहा है कि डुप्लीकेट है उसको आप लोग यहाँ पे इस तरीके से कर लो, ठीक है। जैसे मुझे यहाँ पे इतना इतना लग रहा है, अब आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, जैसे आप लोगों ने इसको करा कंट्रोल ए, मतलब कंप्लीट आपने सेलेक्ट करा इसको, जो भी आपको लग रहा था सेम है वो, तो आप लोग यहाँ पे एक ऑप्शन देख सकते हो सेट एज वेरिएबल, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। एक इस तरीके से बॉक्स ओपन हो जाएगा, इसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा set as a new variable, इस पर आपको सिंपल क्लिक करना है। फिर से एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा बॉक्स और यहाँ पे आपको काफ़ी ऑप्शन मिलेंगे। अगर ये जो नेम है इसमें आप लोग डालते हो उस वेरिएबल का नाम, जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ सेम you R L, कुछ भी डाल दो, सेम you R L डाल दो, ठीक है। वैल्यू इसकी हमने डाली दी क्योंकि हमने सेलेक्ट करा था वो वैल्यू यहाँ पे आ चुकी है। ये जो स्कोप है आप लोग कौन सा रखना चाहते हो, ग्लोबल रखना चाहते हो या फिर कलेक्शन अंकित प्रोजेक्ट रखना चाहते हो, तो मैं अभी के लिए यही करना चाहूँगा, ठीक है। और मैं सिंपल सेट कर दूंगा। अब जैसे मैं सेट करूंगा ना, अब जैसे मैं सेट करूंगा तो यहाँ पे आप लोग देखना, ये देखो यहाँ पे देखो सेम you R L लिख के यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। जैसे मैं सेंड पे क्लिक करूंगा ये काम, तो आप लोग देख सकते हो ये प्रॉपरली फिर से अच्छे से काम कर रहा है, इसमें कोई किसी को प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो मतलब ये कितना शॉर्ट बना दिया हमने इसको, एक वेरिएबल के अंदर इसको रख दिया, ठीक है ना। तो ये जो सेम you R L है हम लोग यहाँ पे भी डाल सकते हैं। अब जैसे अगर मैं यहाँ पे जाऊँ और यहाँ पे मैं लिख दूँ कुछ इस तरीके से डबल करली ब्रैकेट्स के अंदर same U R L, alright same U R L लिख दिया, प्रॉपरली सही से काम, तो आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो सही से काम कर रहा है, ठीक है। और सही है यार, मतलब हम लोग इस तरीके से इन चीज़ों को सॉर्ट कर सकते हैं। जैसे मैं पैरामीटर्स पे जाके जो भी यहाँ पे रिपीट हो रहा है इसको हटा के यहाँ पे डाल सकता हूँ सेम you R L, बहुत बढ़िया। और यहाँ पे क्रिएट डेटा के अंदर भी मैं आके यहाँ पे डाल सकता हूँ डॉट कॉम के, इसको हटा के इतना इतना same U R L, same U R L, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो इस तरीके से हम लोग इस चीज़ को कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम लोगों ने लिंक लिया और उसकी जो ए पी आई थी उन्हें उसको हम लोगों ने टेस्ट करा, उसका रिजल्ट हम लोगों ने प्रॉपरली गेट करा, डेटा को डिलीट करा, अपडेट करा, क्रिएट करा, सब कुछ करा यार, सब कुछ करा। तो एक बेसिक चीज़ तो हमने इसके अंदर करी। और ये जो ऑथोराइजेशन किस तरीके से होता है, ये सारी चीज़ें क्या होती है, इसके बारे में आपको बताऊंगा, बस थोड़ा सा वेट करो आप लोग, ठीक है। और जब हम लोग एक प्रोजेक्ट पे काम करेंगे, खुद से मैनुअल हम लोग ए पी आई बनाएंगे, उसको भी हम लोग यहाँ पे टेस्ट करने को आएंगे और उसको भी हम लोग यूज़ करेंगे, तब आपको और अच्छे से चीज़ समझ में आएंगी। तो उन वीडियोज़ को भी आपको चेकआउट करना है। और ये जो नोड जे एस मैंने एक्सप्रेस मोंगो डी बी मोंगोज वाली प्लेलिस्ट बना रखी है, इनको भी आपको चेकआउट करना है। सो या अभी के लिए इतना ही। Thank you guys watching this video and I will see you next time.